नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant. पिछला वीडियो हमने बनाया था टॉयलेट्स के बारे में, वॉशरूम के बारे में और ख़ास तरीके से उसमें आपको बताया था मैंने यूरिनल्स के बारे में। आज का टॉपिक फिर टॉयलेट्स पर, क्योंकि पिछली बार जो टॉपिक थे उसके जो सब्जेक्ट्स थे, जितने उसके टाइटल थे वो पूरे नहीं हो पाए थे। अभी बहुत सारे सवाल रह गए हैं लोगों के मन में जो बताने हैं आपको। पहली बात स्लोप के बारे में, ढलान कहाँ पर आएगा टॉयलेट का, वॉशरूम का, फ्लोर की हाइट कैसी होगी। फ्लोर की हाइट का मतलब आप शायद मेरे ख्याल से आप ना समझ पाएंगे कि उसकी जो है ज़मीन से कितना उसका लेवल ऊंचा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए या गहरा होना चाहिए, मिरर उसके अपोजिट होना चाहिए नहीं होना चाहिए, डोर की लोकेशन कहाँ पर होगी टॉयलेट की, और टॉयलेट के ऊपर क्या, टॉयलेट के नीचे क्या, ये सब जितने भी टॉपिक हैं कोशिश करता हूँ ये और इसके अलावा कुछ और भी मेरे माइंड में है टॉयलेट्स के बारे में, कोशिश करता हूँ आपको समझाने की। जानना चाहते हैं तो आखिर तक चलते रहिए मेरे साथ, आपको दूंगा इसके बारे में भरपूर ज्ञान।
देश विदेश में Dr Anand Bhardwaj एक पॉपुलर सेलिब्रिटी के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। डॉक्टर भारद्वाज विश्व के highest qualified Vastu consultant. Vastu consultancy के क्षेत्र में विभिन्न संस्थाओं, मंत्रियों, विशिष्ट व्यक्तियों, अधिकारियों और संतों से 200 से भी ज्यादा अवार्ड से सम्मानित और सुशोभित। Dr Anand Bhardwaj यानी वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj और आज हम चर्चा कर रहे हैं वास्तुशास्त्र के एक ख़ास पहलू के बारे में, जो कि है शौचालय के बारे में, टॉयलेट और यूरिनल के बारे में भी। जी हाँ, मैं आपको लेके चलता हूँ एक ऐसी जगह पर जहाँ के आपके मन से सारे वहम निकलेंगे और आपको एक एक बात का जवाब मिलेगा। सबसे पहले मैं आप लेता हूँ वॉशरूम या टॉयलेट के बारे में, जिसको हम कहते हैं शौचालय। शौचालय होते क्या हैं साथियों? शौचालय आप देख रहे हैं, बहुत सारी तस्वीरें आपके सामने आ रही हैं, बहुत सारे टॉयलेट, बहुत सारे शौचालय, ये सब के सब शौचालय होते हैं, उसको बोलते हैं जिसके अंदर की नहाने का भी होता है और साथ साथ जो है इसके अंदर टॉयलेट के लिए डब्ल्यू सी वहाँ लगी होती है, जिसको हम कहते हैं लेटरिन की सीट्स को हम लोग बोलते हैं, ठीक है, वाटर क्लोजेट भी इसको बोल देते हैं, इसका जो टेक्निकल नेम है। तो ये जो चीज़ें हैं हमारी, देखिए सब वॉशरूम के बारे में बताएंगे। तरह तरह के वॉशरूम आजकल बनते हैं, आपके पास अच्छा है बुरा है जैसा भी है, जिस स्टेटस में आप रहे हैं, अपने घर में वॉशरूम बनाते हैं। आजकल बनाना पड़ता है क्योंकि पुराने समय में इसके लिए जो है लोग बाहर जाया करते थे, गांव से बाहर जाया करते थे, लेकिन उस समय जा चुका है। अब मैं आपको बताऊंगा स्लोप के बारे में। पहली बात तो जो स्लोप आपका होगा मकान का, जो भी होगा आपके टॉयलेट का, वो आपने ध्यान करना है कि वो नहाने की जो जगह होगी, नहाने के लिए वो हमेशा किसी भी वॉशरूम में, सपोज़ कि ये आपका घर है, ये आपका प्लॉट है और इसमें आपने जो है वॉशरूम बनाया है। हाँ, पिछले टॉपिक के अंदर घूमी हुई दिशाओं में रह गया था टॉयलेट। जैसे मान लिया अगर आपका नॉर्थ यहाँ पर आता है, ईस्ट यहाँ पर आता है, वेस्ट इधर आएगा तो आपका साउथ यहाँ पर आ जाएगा ऑटोमेटिकली। अगर इस तरह से घुमा हुआ है और इसको हम पूरे को टॉयलेट ही मान लेते हैं, वॉशरूम मान लेते हैं, तो साथियों आपके पास जो सिचुएशन बनती है, सबसे पहली सिचुएशन बनती है डब्ल्यू सी के लिए इस तरह से किसी भी वॉशरूम के अंदर नॉर्थ वेस्ट में फेस करने वाला। यहाँ पर भी आप रह सक, ले सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। अगर लास्ट पोजीशन देखते हैं तो लास्ट पोजीशन में डब्ल्यू सी की ये तीन पोजीशन बनती हैं, यहाँ आप ले सकते हैं। इसके बाद अगर आपको लगाना है इसके अंदर कोई भी यूरिनल, तो यूरिनल की जो जगह वास्तु के हिसाब से बनेगी साथियों, वो बनेगी आपकी इस एंटायर नॉर्थ वेस्ट में। देखिए ये सब यूरिनल की पोजीशन बना रहा हूँ मैं, यहाँ पर आपके यूरिनल आ सकते हैं बड़े आराम से, और अगर इधर नहीं आ सकते तो आप यहाँ पर भी फेस कर सकते हैं, ये भी आपके यूरिनल बन जाएंगे। अब अगर आप चाहते हैं कि इसके अंदर इसके अंदर जो है नहाने के लिए सुविधा कहाँ पर बने, ये घूमे प्लॉट का है, और अगर आपका प्लॉट मान लिया घुमा हुआ नहीं है, तो अगर सीधा प्लॉट आपका बनता है, दिशाएं अगर आपकी बिल्कुल सीधी हैं, तब उस केस में आप क्या करेंगे, आ, उस केस में आप अपना जो वॉशरूम बनाएंगे उसकी कुछ सिचुएशन लोकेशन इस तरह से करेंगे। ये पूरा प्लॉट आपका, इस प्लॉट या भूखंड या आपका जो टॉयलेट वॉशरूम अगर सेंटर में डायरेक्शन बनी हुई है, और पूरब, उत्तर, पश्चिम, दक्षिण हिंदी भाषा में। और अगर ये आपको हम वॉशरूम मान लेते हैं, पूरा का पूरा वॉशरूम मान लेते हैं, तो मैंने आपको बताया था कि डब्ल्यू सी और ये सब चीज़ें कैसे लगेंगी। इसकी जो पोजीशन बनती है, अगर मान लिया यहाँ पर एक हम वॉशरूम की कल्पना करते हैं कि यहाँ पर हमारे पास एक वॉशरूम है और इस वॉशरूम के अंदर आपके पास कोई जगह बनती है जहाँ पर कि आप चाहते हैं कि टॉयलेट को बनाएं, तो इस केस के अंदर जो है डब्ल्यू सी आपकी ये तीन पोजीशन बनती हैं। मैंने पिछले वीडियोज़ में भी बताया है, इस स्थिति को बताते बताते मैंने कई वीडियो बनाए, लेकिन भ्रम की स्थिति पैदा हो जाती है जब लोग दूसरों के वीडियो देख लेते हैं तरह तरह के, जहाँ पर दिशाएं भी क्लियर नहीं होती। और इस केस के अंदर अगर ये ऐसे आप बनाते हैं तो ऐसे केस के अंदर आपको बताते हैं कि अगर आपको पानी लगाना है, यानी आपको नहाने के लिए पानी का अरेंजमेंट करना है, यानी वॉश आपको बाथरूम इसमें आपको लेट उसके लिए नहाने के लिए अगर आपको यहाँ पर टैप लगाना है, शावर लगाना है, हैंड वॉश करने के लिए आपको वॉश बेसिन लगाना है, तो ये एंटायर दिशा जो है पूरी की पूरी नॉर्थ की दिशा हमारे लिए नहाने के लिए, ये टैप का सिंबल होता है, आर्किटेक्चर सिंबल है जो मैं यूज़ करता हूँ, वही वही निशान है जिनको कि आर्किटेक्ट लोग यूज़ करते हैं। ये दो स्थितियाँ होती हैं जहाँ पर कि आपका जो है नहाने के लिए आ सकता है, और मिरर भी आपका यहाँ पर आएगा। अब इसके बाद में एक सवाल और आता है कि जो आपका वॉशरूम बनता है, इस वॉशरूम को इसका लेवल कैसा हो, लेवल क्या होता है, जो पुराने मकान होते हैं, अब तो जो है आपको बता दें जब कोई फर्श बनता है या कहीं पर लिंटर डाला जाता है तो उसको बराबर करते हैं। पहले संकन का सिस्टम था, अब उस लेवल के उसके बराबर ले लेते हैं, संकन आमतौर पर नहीं होता। और जो उसकी फिटिंग होती है पाइप की, उसकी जो वेस्टेज की फिटिंग होती है वो भी नीचे होती है। लेकिन अगर आपने कहीं पुराने मकान में अगर आपको वॉशरूम बनाना है तब आपके सामने समस्या ना आ जाए, इसको भी आपने ध्यान करना है। तो देखिए ये जो हमारा वॉशरूम है, ये हमारा घर है एक, इस घर के अंदर हम फिर से वही दिशाएं लिखते हैं, नॉर्थ हो गया, वेस्ट हो गया, साउथ हो गया और देन ईस्ट हो गया। अब इस, इस वॉशरूम के अंदर, इसमें अगर हमने वॉशरूम बनाना है तो आपको अगर वेस्ट में बनाया आपने या साउथ में बनाया हुआ है तो थोड़ा सा इसके फ्लोर का लेवल ऊंचा कर सकते हैं। लेकिन अगर सिर्फ नहाने के लिए, अगर बाथ के लिए, ओनली बाथ के लिए अगर आपने करना है तो यहाँ पर आप जो है वास्तु के पीछे हाथ धो के नहीं पड़ना, क्योंकि वास्तु ये कहता है कि वेस्ट में और साउथ में कभी भी फर्श नीचा नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर आपने इसके फ्लोर को, अगर आपने इसके फर्श को ऊंचा उठा दिया तो अब वो सारा का सारा पानी नहाने का आपके घर के अंदर आ जाएगा। अब मैं फ्लोर की बात कर रहा हूँ, जो फ्लोर का लेवल है यहाँ पर भी और यहाँ पर भी या कहीं पर भी, जहाँ भी आपने अपना वॉशरूम बनाया है, यहाँ बनाते हैं, यहाँ बनाते हैं, कहीं बनाते हैं, वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट में कहीं बनाते हैं, तो उसका जो फ्लोर का लेवल है यहाँ पर आपने सुपर स्टेशन में नहीं पड़ना है, वहम में नहीं पड़ना है। आपके जो फ्लोर का लेवल है आपको जो है आधा इंच, एक इंच डाउन करना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ आप नहाएंगे तो सारा पानी यहाँ पर आ जाएगा, घर के अंदर आ जाएगा। तो वास्तु को उतना बिलीव करो जितना कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसके पीछे परेशानी होना, क्योंकि सबसे गहरी जो जगह आपकी बनती है, वास्तुशास्त्र ये कहता है कि आपके घर का जो स्लोप है, जितना भी ढलान है, वो सबका सब पानी का ढलान हमेशा साउथ से नॉर्थ की तरफ और वेस्ट से ईस्ट की तरफ आना चाहिए। इसका मतलब जो है ये जगह जो बन जाती है, दिस इज डीपेस्ट, सबसे गहरी जगह हमारी ये बन जाती है। इसलिए हमें फ्लोर जो है हमारा वॉशरूम का फ्लोर अगर हमें एक सौ, दो सौ, चार सौ डाउन करना पड़ता है तो इसमें कोई समस्या नहीं आया करती। तो ये हो गया स्लोप के बारे में। अब आता है कि किसी भी टॉयलेट के, किसी भी वॉशरूम के सामने क्या होना चाहिए। कोई चीज़ के सामने हो सकती नहीं हो सकती है, पूजा रूम हो सकता नहीं हो सकता, किचन होगी या नहीं होगी, वो भी आपको बताता हूँ। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो जिसका कंसर्न हमारे जो है पूजा पाठ से, धर्म कर्म से, हमारे खाने बनाने से है, उसके सामने कभी भी, किचन के सामने कभी भी वॉशरूम नहीं होना चाहिए, पूजा स्थान के सामने नहीं होना चाहिए। और अगर है तो उसके दरवाजे को साइड में कर दो। कई बार क्या होता है कि टॉयलेट के बिल्कुल सामने पूजा स्थान होता है लेकिन टॉयलेट का डोर नहीं होता। कई बार क्या होता है वॉशरूम का के बिल्कुल सामने हमारी किचन बनी होती है लेकिन वॉशरूम का डोर नहीं होता। साथियों अगर डोर नहीं है तो बिल्कुल विचार मत करना। दरवाज़ा यानी एंट्रेंस अगर टॉयलेट की साइड से हुआ है, राइट से है, लेफ्ट से है, लेकिन कोई ऐसी चीज़ ऑस्पिशियस पवित्र चीज़ जैसे कि हमारा किचन बनता है या हमारे घर का पूजा स्थान बनता है, अगर उसकी दीवार को फेस कर रहा है तो उसे कोई भी विचार नहीं होता।
ये भी ध्यान करना है। अभी फिर अभी कुछ टॉपिक छूट गए हैं, इससे कुछ सवाल रह गए हैं अभी पूरा इसके टॉयलेट के बारे में, तो अगला मुझे लगता है कि एक बार मुझे फिर से लेना पड़ेगा। ये अभी दो पार्ट्स हमारे हो गए हैं टॉयलेट के बारे में, एक पार्ट मुझे और लेना पड़ेगा जिसमें कि बाकी जितने भी बचे हुए सवाल आपके मन में आते हैं वो सब मैं लूँगा। कोशिश करूँगा कि अगले पार्ट में सब कुछ कंप्लीट कर लूँ, और क्योंकि एक बार में सबको समझाना मुश्किल हो जाता है मेरे लिए और आपके पास भी इतना समय नहीं होता, इतना समझना थोड़ा सा मुश्किल पड़ जाता है। मैंने कहा था कॉपी पेन और नोट लेकर बैठा करो, नोट किया करो मेरे हर पॉइंट को। अगर आपने छः महीने मेरे वीडियो देख लिए तो आप वास्तु के बारे में सब कुछ जान जाएंगे। और जाने भी क्यों ना, भारत का ज्ञान है, हर किसी को पता होना चाहिए, बच्चे बच्चे को इसका ज्ञान होना चाहिए और सच्ची नॉलेज होनी चाहिए जिसमें कोई धोखा ना हो, कोई अंधविश्वास ना हो, कोई वहम ना हो। यही काम करता हूं मैं और यही समझाने की कोशिश आपको करता हूं। अगला वीडियो फिर से लूँगा टॉयलेट के बारे में, क्योंकि अभी रह गए हैं कुछ चार पाँच छः सवाल रह गए हैं अभी बताने के लिए, क्योंकि आप जो कमेंट्स डालते हैं उसी से मुझे सवाल मिल जाते हैं। अगला टॉपिक फिर से इसी पर होगा पार्ट थ्री में। तब तक के लिए दिया मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.